चैनल पर सबसे महंगी अनबॉक्सिंग 300 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट पैनल वाला डिस्प्ले मिलता है। जब आप इसे ओपन करोगे तो आपको क्या देखने मिलता है। आज आपको मैं एक laptop के बारे में बताऊंगा जो काफी ज्यादा Insane निकल कर आता है। सो, भाई हम भी नहीं दिख पा रहे तो रुको। सो, ये रहा वो laptop जो मैं कह रहा था, और जैसे कि मैंने कहा टेबल भी साइज से छोटा पड़ेगा आज के लिए। अरे यार अब जाके खुला। सो, अभी एक एक करके सारी चीजें निकालते हैं। सबसे पहले जो ये बड़ा बॉक्स है, मतलब बॉक्स मतलब इसके अंदर हमें देखने मिलता है इसका बैकपैक इस laptop के लिए, और एकदम मस्त में ROG का ओरिजिनल बैक कैम देखने मिलता है। और यहाँ पर इस laptop के लिए मैं इतना ज्यादा एक्साइटेड क्यों हूँ, क्योंकि ये जो laptop है ये जाने वाला नहीं है, ये हमारे पास रहेगा, इसे हम यूज करेंगे। बहुत ही बड़ी चीज Asus की तरफ से हमें मिली है। इसे भी नीचे निकाल देते हैं। और उसके बाद में ये रहा अंदर वो मेन खतरनाक चीज है, ये बॉक्स है इसके अंदर, ये भाई साहब भी इसके अंदर है laptop, इसके अंदर इसकी सारी एसेसरीज है और इसके अंदर हेडफोन है। जब इसकी प्राइसिंग मैंने अमेज़न पर देखी थी तो सत्रह हजार रुपए के ये हेडफोन देखने मिलते हैं। ओह ओह, इसका बहुत ही ज्यादा बड़ा वाला ब्रिक देखने मिलता है, मतलब जो एडाप्टर है USB to micro USB cable, charger के लिए जो आगे का पावर केबल कॉर्ड है वो आपको देखने मिलता है इसमें। सो, यहाँ पर आपको laptop पे नहीं, एक डेडिकेटेड अलग से वेबकैम का सेटअप देखने मिलता है। उसके लिए आपको एक स्टैंड भी दिया गया है और एकदम मेटल का पीस है भाई, एकदम मस्त वाला। उसके बाद ये हेडफोन खोलते हैं। ओहो, फर्स्ट टाइम इतने एक्सपेंसिव हेडफोन यूज करने जा रहा हूँ। ओ भाई साहब, ओह, मतलब मैंने बाहर भी नहीं निकाला और मेरा एक्सप्रेशन पहले ही आ गया। तो एक्स्ट्रा कुशन पैड्स देखने मिलते हैं इसके अंदर आपको, लाइक ये वाले चाहिए सॉफ्टवेयर वाले या फिर ये मेमोरी फोम वाले थे वो लगा सकते हो। डिटैचेबल माइक देखने मिलता है इसके अंदर। तो यूएसबी टू टाइप सी, क्योंकि इसके एंड में हमें टाइप सी देखने मिलता है। तो अगर आपके laptop के अंदर टाइप सी का ऑप्शन नहीं है तो आप इसके अंदर कनेक्ट करो इसे और ये जाएगा आपके पीसी या laptop के अंदर। और भाई इन हैंड फीलिंग इन हेडफोन्स की क्या ही कहूं। अब आई है मेन चीज की बारी। मैं आपको फ्रैंकली बोलूं, मैं चाहता तो आपको नहीं बताता था कि ये मुझे लाइक भेजा गया है या मैं नहीं बताता था आपको, बट आप अपनी फैमिली है, आप लोगों के सपोर्ट की वजह से यहाँ पर आज बैठे हुए हैं। इसके लिए मैं आपको बताना जरूरी समझता हूँ कि ये laptop आप लोगों के इतने Insane सपोर्ट की वजह से हमें मिल पाया है। मैं आपको जो भी है बता देता हूँ, लाइक फॉर एग्जाम्पल हम फोन परचेस करते हैं तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ मैंने परचेस किया है। सो कॉमेंट सेक्शन में एक बार हो ही जाए टेकी सेना ओपी, सच में हो जाए। सो यहाँ से ये पूछ होगा, ओ भाई साहब, और ये कैसे, ओके, ओहो, इस तरीके से पुश किया तो laptop भाई साहब भी बाहर आ गए। और कुछ मैनुअल्स और बाकी अदर सब चीजें हैं इसके अंदर, और ये भी है इसके अंदर। तो ये आपको लाइक हैंड रेस्ट के लिए मिल जाएगा, कीबोर्ड टाइपिंग। ये रहा अपना मेन पावर हाउस। मैंने 144 हर्ट्ज के डिस्प्ले यूज करे हैं, laptop यूज किए हैं, तो उसका जो एक्सपीरियंस था अभी तक का मेरा एकदम अपर था। पर इस भाई साहब के अंदर 300 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट पैनल वाला डिस्प्ले मिलता है, वो भी 3 मिली सेकेंड्स के रिस्पॉन्स टाइम के साथ में।
यहाँ पर जो सरफेस है ना, इतना ज्यादा अच्छा लग रहा है, मैं क्या ही बताऊं, बहुत ही ज्यादा अच्छा बिल्ड है। ROG का लोगो यहाँ पर आता है और जब आप इसे ओपन करोगे तो आपको क्या देखने मिलता है, ये भाई साहब ऊपर आते हैं। आप जैसे ही इसे खोलोगे ये भाई साहब ऊपर की तरफ आ जाते हैं। तो Dual Screen आपको देखने मिलती है विद पॉपअप और ये टच पैनल है, तो ये टचिंग वचिंग का काम आप कर सकते हो इसके अंदर। लाइक यहाँ पर आप रखो इस तरीके से और अपना जो भी काम है आप कर सकते हो। तो आपको रिस्ट पैड मिल जाता है। सो गाइस ये है Asus ROG Zephyrus Duo 15 GX550L और इसके अंदर आपको थर्टी टू जीबी रैम देखने मिलती है। Intel i7 tenth generation processor यहाँ पर आता है। Nvidia RTX 2070 Super Mark Q eight GB variant यहाँ पर हमें देखने मिलता है। और यहाँ पर विंडोज 10 आपको जेन्युइन देखने मिल जाएगा और साथ ही साथ में यहाँ पर जो स्टोरेज है वो आपको वन टीबी की एसएसडी देखने मिलती है। सो थ्री हंड्रेड हर्ट्ज का जो डिस्प्ले है ना, वो क्या ही रिस्पॉन्स निकाल के देता है। जब मैंने इसे थोड़ा सा एक्सपीरियंस किया, ये जो सेकेंडरी स्क्रीन आपको देखने मिलती है ये आती है टच स्क्रीन आपको देखने मिलती है। सो इसके अंदर आप लाइक जो भी अपना कंटेंट प्ले कर रहे हो, जो यूट्यूब पे देख रहे हो या फिर कलर ग्रेडिंग का काम कर रहे हो या फिर वीडियो एडिटिंग का काम कर रहे हो, जिसके अंदर आपकी जो टाइमलाइन है आप नीचे की तरफ रख सकते हो अपने डिजाइन के हिसाब से। सो साइड की तरफ आपको डीसी इन कनेक्शन देखने मिल जाता है, जहां पर आप इसे पूरा पावर हाउस कर सकते हो। माइक का पोर्ट देखने मिल जाता है और हेडफोन के लिए आपको पोर्ट देखने मिल जाता है three point five M jack. और दूसरी तरफ आपको थंडरबोल्ट का पोर्ट देखने मिल जाता है और दो यूएसबी पोर्ट आपको देखने मिलते हैं। और पीछे की तरफ यहाँ पर एक आरजे फोर्टी फाइव का पोर्ट देखने मिलता है इंटरनेट केबल कनेक्शन करने के लिए, और आपको एक और यूएसबी पोर्ट देखने मिल जाता है और साथ में एक HDMI port देखने मिलता है। और यहाँ पर इस laptop के अंदर जो स्पीकर है ना, वो आपको इसके नीचे तरफ देखने मिलते हैं। और जब मैं इसे एक्सपीरियंस कर रहा था ना, तो लाइक वो हल्के से आपको कह सकते हो यहाँ पर जो बेस निकाल के देता है, क्योंकि आपको पूरा बाउंसिंग इफेक्ट अंदर की तरफ बन जाता है, तो जिसकी वजह से वो पूरा चैम्बर है ना, पूरा जो वॉल्यूम बाहर निकालता है वो काफी ज्यादा अच्छी तरीके से आउटपुट देता है। तो यहाँ पर इस laptop के अंदर आप कलर ग्रेडिंग का काम हो गया, फोटोशॉप हो गया, एडिटिंग हो गया, वो जो काम है एकदम इजी तरीके से आराम से कर सकते हो। ये जो laptop की जो बिल्ड है ना, वो काफी ज्यादा अच्छी और इंटरेस्टिंग निकल कर आती है। अगर आप बात करो इस एरिया को लेकर या फिर इस वाले पूरे चेंबर को लेकर, बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी देखने मिलती है आपको इस laptop के बिल्ड में। मुझे काफी ज्यादा पसंद आया है। और यहाँ पर आपको बता दूं, इस laptop के अंदर आपको कोई वेबकैम वगैरह देखने नहीं मिलता है, तो इसके लिए Asus वालों ने एडिशनल पूरा सेटअप दिया है। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप कुछ इस तरीके से इसे रख सकते हो, या फिर ये जो रैक देखने मिलता है इसके अंदर भी डायरेक्ट इसे रख सकते हो।
सो, यहाँ पर अभी जो वीडियो रिकॉर्डिंग देखने मिल रहा है, ये वेबकैम तो मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। सो एंगल लाइक इस तरीके से टेबल टॉप भी कर सकते हो, ten eighty P thirty F P S का फुटेज है और जो ऑडियो भी है इसी के माइक से सुनने मिल रहा है। अभी फॉर एग्जाम्पल मैं इसे लाइक शिफ्ट कर देता हूँ। और अभी यहाँ पर जो कैमरा मैंने लाइक laptop के ऊपर ही माउंट कर दिया है। सो अभी देख सकते हो किस तरह की quality. So as a webcam काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिलती है, वरना जो दूसरे आप laptop ले लो उसके अंदर की जो वेबकैम की क्वालिटी वो किसी काम की आती नहीं है। सो, यहाँ पर आप इसे एज अ स्ट्रीमिंग के लिए भी ले सकते हो। अगर आप गेमर हो तो वहाँ पर आपको एक एज अ सेकेंडरी कैमरा चाहिए, एक अच्छी क्वालिटी का वेबकैम चाहिए तो टेन एटी पी के साथ में आता है। और जो कंडीशन अभी आप देख सकते हो सिर्फ ट्यूबलाइट की लाइट चालू है, जिसमें आपको अच्छी तरीके से आउटपुट देखने मिल रहा है।
तो यहाँ पर जो ट्रैक पैड है वो भी मुझे काफी पसंद आया, जिसके अंदर आपको एडिशनल एक टच बटन देखने मिल जाता है, जिसके अंदर आप कैलकुलेटर वगैरह ऑन कर सकते हो। ट्रैक पैड का जो पूरा सरफेस आपको ग्लास बैक देखने मिलता है, जिसका जो आउटपुट या जो आप कह सकते हो टच रिस्पॉन्स है वो भी एकदम एक्यूरेट और काफी ज्यादा अच्छा देखने मिलता है। और रही बात कीबोर्ड की, तो वो भी जो आउटपुट है वो भी आपको काफी अच्छा देखने मिलता है। टैक्टाइल आपको देखने मिलते हैं इसके कीबोर्ड। बाकी आप लोगों के क्या रिक्वायरमेंट्स है इस laptop के अंदर, हमें और क्या क्या टेस्ट करने चाहिए, gaming वगैरह भी तो हम करने वाले हैं, पर आपकी क्या स्पेशल रिक्वायरमेंट है वो आप मुझे कमेंट में जरूर बता दो। वो सारी चीजें हम लोग करेंगे इसके अपकमिंग वीडियो के अंदर, क्योंकि यहाँ पर इसका फुल रिव्यू भी हम लेकर आने वाले हैं। सो गाइज यहाँ पर आप सभी का thank you so much, techie सेना एक नंबर ओपी हो आप लोग, जिसकी वजह से ये सारी चीजें पॉसिबल हो पाई है। इसी तरीके से सपोर्ट दिखाने के लिए जो इस वीडियो का लाइक का टारगेट है ना उसे फटाफट कंप्लीट कर दो, क्योंकि आगे आपको और भी इंटरेस्टिंग चीजें देखने मिलने वाली है। सो दोस्तों आज की इस Techy Pathshala में मेरी तरफ से बस इतना ही और इतना ही।